हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Noble IITian पर। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं NHPC JE की प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के बारे में। लास्ट एग्जाम NHPC ने 2018 में अपनी जॉइंट वेंचर CVPPL के लिए कंडक्ट कराया था। मैंने उस एग्ज़ाम में ट्रेनिंग इंजीनियर मैकेनिकल के लिए अप्लाई किया था और उसी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद आज मैं CVPPL में एज एन मैकेनिकल इंजीनियर काम कर रहा हूँ। उसी रिक्रूटमेंट में जो JE वाला एग्ज़ाम हुआ था, उस एग्ज़ाम में एक पर्टिकुलर बुक से क्वेश्चंस आए थे सारे, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। इस वीडियो को मैं दो पार्ट में एनालाइज करूंगा। पहला पार्ट तीनों ब्रांच के लिए यूजफुल होने वाला है, वहीं दूसरा पार्ट कंप्लीटली मैकेनिकल की स्ट्रेटेजी पे फोकस्ड होगा। जो नॉन टेक पार्ट है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहला पार्ट रहने वाला है आपका रीजनिंग, जिसमें कि 30 MCQ question आएंगे। उसके लिए मेरी एडवाइस है कि आप लास्ट ईयर के SSC JE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, उसके अलावा बियॉन्ड कुछ भी जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। वहीं दूसरा पार्ट जो 30 MCQ question हैं जनरल अवेयरनेस की, इसके लिए आपको जो अप्रोच यूज़ करनी है बहुत ही ज़्यादा वो प्रिसाइज और repetitive kind of approach use करनी है। रिपीटेटिव अप्रोच से मेरा मतलब है कि जितना आपको पढ़ना है उतना ही आपको बार बार उसे रिवाइज करना है, क्योंकि ये जीए वाला जो पोर्शन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है किसी भी टेक्निकल एग्जाम के लिए। वो ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, उसका डायरेक्टली रीज़न है जो टॉप के कुछ लोग होते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, जो बहुत टाइम से स्टडी कर रहे होते हैं अपने टेक्निकल के लिए, जी जान लगा के लगे हुए होते हैं, वो अपने टेक्निकल में दूसरे से बहुत ज़्यादा मार्जिन या कहेंगे बहुत ज़्यादा गैप नहीं कर पाते हैं बाकी कैंडिडेट से। और टॉप के कुछ बच्चों को अगर हम 50 बच्चों को लेंगे तो उनका 2, 3, 4 नंबर का ही डिफरेंस रहता है अपने टेक्निकल में, उससे ज़्यादा मार्क्स का डिफरेंस नहीं ला पाते। तो सारा का सारा गेम चेंजर बन जाता है हमारा general awareness. General awareness basically technical वाले स्टूडेंट्स की थोड़ी वीक कंसिडर हो सकती है, क्योंकि मोस्ट ऑफ the time क्या होता है, जनरल अवेयरनेस का पोर्शन बहुत ज़्यादा वाइड हो जाता है और उसका पर्टिकुलर सिलेबस आप लोगों को नहीं मिल पाता है। तो मैं बात करने वाला हूँ इस वीडियो में कि जनरल अवेयरनेस को आपको किस तरीके से टैकल करना है आने वाले टाइम के लिए, ताकि NHPC में आपको ये सारी प्रॉब्लम्स ना हो। अगर मैं बात करूँ इस पेपर के पैटर्न को आप अच्छे तरीके से नोटिफिकेशन में देख सकते हैं कि क्या क्या है, मैं इसके बारे में बात नहीं करूंगा। हम ज़्यादा डायरेक्टली चलने वाले हैं अब जनरल अवेयरनेस के सेक्शन के बारे में, जो कि मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहला पोर्शन होने वाला है स्टैटिक जीके का। स्टैटिक जीके में बेसिकली तीन पार्ट आ जाते हैं हमारे, जो भी हम किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए कवर करने की जरूरत पड़ती है, स्पेशली टेक्निकल में। इसके बाद जब प्रॉपर नॉन टेक के पेपर होते हैं, आप इनके बियॉन्ड इकोनॉमिक्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं। लेकिन ये जो मैं कैटेगरी में डिफाइन किया है, ये ऐसी मिनिमम चीज़ें हैं जो आपको कवर करनी ही है, क्योंकि जो टाइम कंस्ट्रेंट है कब पेपर हो जाए उसके हिसाब से इतना पोर्शन को कवर करने में भी अपने आप में टाइम लगता है, अगर आपने पहले से नोट्स प्रिपेयर नहीं कर रखे हैं। तो मेरी एडवाइस ये है कि आपकी अप्रोच पहले ये होनी चाहिए कि जो सेक्शन मैंने डिवाइड करे, इंडिविजुअल सेक्शन को मैंने प्रायोरिटी बेसिस पे रखा हुआ है। जैसे स्टैटिक जीके में मैंने सबसे पहले हिस्ट्री की भी मॉडर्न हिस्ट्री को प्रेफरेंस दी है, उसके बाद मिडिवल, उसके बाद एंशिएंट हिस्ट्री, क्योंकि जो क्वेश्चंस आते हैं जिस हिसाब से फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं उसी के हिसाब से मैंने इसे कैटेगराइज किया है। अगर मैं बात करूं मॉडर्न हिस्ट्री की, मॉडर्न हिस्ट्री की तैयारी करनी है तो आपको ऐसा नहीं है कि आप डेप्थ में घुसें, आपको सबसे पहले एक ओवरव्यू लेना चाहिए, जो मैं मानता हूँ एक बेस्ट स्ट्रेटेजी होती है। उतना पढ़ो जितना आप रिवाइज कर सको, क्योंकि आपका अल्टीमेट एम है मार्क्स लाना। ऐसा नहीं है कि आपको उस चीज़ पे थीसिस लिखनी है, पीएचडी करनी है। अगर आपका कम पढ़ने से मार्क्स आ रहे हैं तो आपको उतना ही पढ़ना है, क्योंकि जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है टेक्निकल डिपार्टमेंट के, उसमें ऐसा नहीं है कि आपसे सिर्फ और सिर्फ बेसिक नॉलेज पर टेस्ट किया जाता है कि डे टू डे लाइफ की या जो 10th standard की जो जनरल अवेयरनेस आपको आनी चाहिए। जैसे मॉडर्न हिस्ट्री का मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मेरे पास मेरे अपने पुराने नोट्स हैं जो मैं कैसे प्रिपेयर करता था। तो एक्चुअली जैसे आप देखेंगे मॉडर्न हिस्ट्री में मैंने क्या कर रखा था, मैंने एक पूरी एक चार्ट बना रखा था जिसे मैंने डिजिटलाइज किया है आप लोगों के लिए कि आपको मैं दिखा पाऊँ। ऐसी कोई इंटेंशन नहीं है कि आप ऐसे पढ़ें, आपकी मर्जी, आप जैसा ही पढ़ना चाहें। मैंने एक साइड ईयर लिख दिए हैं कौन से ईयर में, और उसमें रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जैसे 1885 में INC establish हुई थी, AO Hume ने करी थी। 1905 में partition of Bengal by Lord Curzon, 1905 से 08 में स्वदेशी मूवमेंट, 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। मैं इन सबको डायरेक्टली ऐसे बोल बोल के आपको अभी कुछ भी ये नहीं, टाइम ख़राब नहीं करना चाहता। ये आपकी अपनी अप्रोच होनी चाहिए, ये मेरी अप्रोच थी। हो सकता है आपकी अप्रोच बहुत बेटर हो, बहुत डिफरेंट हो। जो अप्रोच आपको सही लगती है आप उसे फॉलो कर सकते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री को तैयार करने के लिए मैंने इस तरीके का अपना एक थोड़ा एफर्ट डाला था और ये मुझे मेरे लिए बहुत इफेक्टिव था। इसे रिवाइज करने में मुझे मैक्सिमम से मैक्सिमम 10 मिनट लगते थे पूरी मॉडर्न हिस्ट्री को। तो वो मुझे, और मैंने मोस्ट ऑफ the time देखा मुझे सारे क्वेश्चन इसमें मिल जाते थे। ठीक है, एक आधा क्वेश्चन कभी कभी किसी एग्जाम में डेप्थ में आ गया तो बात अलग है, अदरवाइज मुझे सारे क्वेश्चन इसमें से मिल जाते थे। दूसरा पार्ट आता है स्टैटिक जीके में, कभी कभी इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछ लेते हैं कि इस नोट के पीछे क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जनरली हम लोग मिस कर देते हैं। कभी कभी हमसे पूछ लेते हैं किस स्टेट का कौन सा फेस्टिवल है। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप बस यही करें, आप अपना तैयार कर सकते हैं। मेरे पास कुछ अपने नोट्स थे, मैं वो शेयर कर रहा हूँ आपसे। तीसरा है कौन से प्लेस पे कौन सा तूफान आया था, कौन सी कंट्री ने उसका नाम किया था, दिया था। फिर कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं कौन सी कंट्री के साथ इंडिया मिलिट्री एक्सरसाइज परफॉर्म करता है, उसका नाम क्या है, उसकी लोकेशन क्या है। लोकेशन से ज़्यादा कौन सी कंट्री के साथ हमारी एक्सरसाइज ये होती है, एक्सरसाइज का नाम दे देते हैं, कंट्री पूछ लेते हैं, कंट्री का नाम दे देते हैं, एक्सरसाइज पूछ लेते हैं किसके साथ हम परफॉर्म करते हैं। जैसे फ्रांस के साथ हम 4 एक्सरसाइज करते हैं, यूएसए के साथ 4 एक्सरसाइज करते हैं मेजरली, कजाकिस्तान के साथ 2 करते हैं, जापान के साथ 5 करते हैं। तो इन सबको मैंने एक समराइज तरीके से लिखा हुआ था। वन टाइम में थोड़ी मेहनत लगती है डेफिनेटली, लेकिन आपके लिए लॉन्ग टर्म के लिए चीज़ें तैयार हो जाती हैं। फिर आप मैं बात करता हूँ स्पोर्ट्स की, जैसे फीफा वर्ल्ड कप 2018 के बारे में मैंने एक जगह लिख लिया है, क्योंकि ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो एक एग्जाम की दूसरे एग्जाम में मुझे फेस करने को मिलती थी। किसी में कुछ पूछ लेते थे, किसी में कुछ पूछ लेते थे। तो आपकी स्टैटिक जीके जो होती है उसे आपको इसी तरीके से टैकल करना है।
ठीक है। और फिर करंट अफेयर्स में हमें ये इंडेक्स के बारे में पूछा जाता था कि इसकी कौन सी रैंकिंग किसकी है, किस रैंक पे कौन से इंडिया ने क्या पोजीशन ली है कौन सी इंडेक्स में, ठीक है, कौन सा टारगेट हमने 2021 में डिसाइड कर रखे हैं, 2022 में, ऐसे करके मैंने अपना पोर्शन तैयार कर रखा था। आप अपने तरीके से डील कर सकते हैं, लेकिन ये जो टॉपिक्स मैं बता रहा हूँ ये आपको स्पेशली इन पे अपनी महारत हासिल होनी चाहिए। मैं नहीं कह रहा हूँ बिल्कुल डेप्थ में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट पढ़ना है। पॉलिटी की बात करूँ तो आपको सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पढ़ने हैं, ठीक है। कौन से आर्टिकल्स हमारे फंडामेंटल राइट्स कौन से पार्ट में आते हैं, कहाँ से लिए गए हैं, आर्टिकल 16 कौन सा है, आर्टिकल 15 कौन सा है, 14 कौन सा है, 368 में क्या है, राइट, 243 क्या है, पंचायती राज सिस्टम क्या है, हिंदी कौन कौन से आर्टिकल में हिंदी की बात हुई है, 343, ऐसे करके ये आपका सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट को एडवाइस दे सकता है, आर्टिकल 143, इस टाइप से कि प्रेसिडेंट के बारे में आर्टिकल कौन सा आर्टिकल बताता है, 52, इलेक्शंस के बारे में 54, प्रोसीजर ऑफ इलेक्शन के बारे में 55, इम्पीचमेंट के बारे में 61, ठीक है, ओथ 60, ये सब आपको बाय हार्ट याद करने पड़ेंगे। मुझे काफ़ी टाइम हो गया इन सबको रिकॉल किए हुए, पर आपको ये सब चीज़ें लिख लिख के याद करनी पड़ेंगी। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, लेकिन आपके हर एग्जाम्स के लिए ये आपके लिए गेम चेंजर बनने वाली है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। कोई भी स्टैटिक जीके को आप एक बार अच्छे से कर लेते हैं वो आपका गेम चेंजर बन जाती है, ठीक है। ज्योग्राफी में आपको रिवर्स आनी चाहिए, पासिस का पता होना चाहिए, क्रॉप्स डेफिनेटली पता होनी चाहिए। बहुत बार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सी क्रॉप कब लगाई जाती है, कब हार्वेस्ट की जाती है, ये कौन सी राबी कौन सी है, राइट, कौन सी क्रॉप्स के नाम राबी में आते हैं, कौन सी जायद में आते हैं। हर एक चीज़ के बारे में बेसिक नॉलेज रखनी है आपको, डेप्थ में कहीं नहीं जाना है। मैं बेसिकली कहना हूँ ये मिनिमम क्राइटेरिया है कि आपको ये वाली चीज़ें पढ़नी है, ऐसा नहीं इसके अलावा नहीं पढ़नी है, लेकिन आपके 2 महीने का जो टाइम है उसमें आपको ये पोर्शन कवर करने ही है, उसके बिना सिलेक्शन आपसे दूर ही जाना है, ये रियलिटी है, ठीक है। टेक्निकल में आप कितना भी पढ़ लें, आप जो टॉप के 50 लोग होंगे वो आपस में ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं कर सकते। सारा खेल यहाँ पर आके गेम चेंजर की तरह काम करता है। करंट अफेयर की मैं बात करूँ तो आज की डेट में आप टोक्यो ओलंपिक्स को नहीं छोड़ सकते। आपको किसी भी आप वीडियो लेक्चर को देखें, किसी भी चीज़ को देखें, टोक्यो ओलंपिक्स को 1 घंटा दीजिए, आपका पूरा तैयार हो जाएगा। वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको सारे मिल जाएंगे। कौन से अवार्ड्स, कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज, कौन से स्पोर्ट्स कहाँ होने हैं, क्या कब हुए, किसने टॉप किया, कौन सी रैंकिंग पे है इंडिया, राइट, कहाँ कौन सी सबमिट हुई है, कौन से इंपॉर्टेंट डेज हैं, उनकी थीम क्या है। इवन DFCCIL में ये तक पूछा गया टी डे कब मनाया जाता है, 21 मई। आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो ऑलरेडी एग्जाम से पूछे गए हैं उन्हें नोट करके अपने लिस्ट में ऐड करना है। ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं, आप किसी चीज़ से भाग नहीं सकते, आपको हर चीज़ को तैयार रखना पड़ेगा, ठीक है। आपके टारगेट्स वगैरह मैंने एक लमसम आपको आइडिया दे दिया है कैसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर जो तीनों ब्रांच हैं उसमें से दो ब्रांच का पोर्शन वो यहीं तक था। अब मैं बात करने वाला हूँ मैकेनिकल के लिए स्पेशली, क्योंकि मैं खुद एक मैकेनिकल इंजीनियर हूँ। तो मेरी जो ब्रांच है मैकेनिकल, मैं उसमें आपको बताना चाहूँगा कि कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे लास्ट ईयर 2018 में, लास्ट टाइम जब NHPC ने चेनाब वैली पावर प्रोजेक्ट के लिए एग्जाम कंडक्ट कराया था। हो सकता है इस बार उससे ना पूछें, मैं सिर्फ और सिर्फ लास्ट ईयर की अप्रोच बता रहा हूँ आपको, और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सी चीज़ आपको कहाँ से पढ़नी चाहिए वो बताने वाला हूँ टेक्निकल सेक्शन के लिए। तो बाकी लोग सिविल और इलेक्ट्रिकल वाले अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप प्लीज़ यहाँ तक आप वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि आगे वाला सारा कम पार्ट कम्प्लीटली मैकेनिकल के लिए। Thank you so much आपके लिए। और अब मैं चलता हूँ टेक्निकल पार्ट पे। टेक्निकल पार्ट में आपको जो सिलेबस फॉलो करना है वो SSC JE के लिए करना है, क्योंकि डिप्लोमा लेवल पे जो जो सब्जेक्ट्स हैं वो SSC JE में कवर होते हैं। आपको बिल्कुल भी ये नहीं सोचना है कि अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट हैं आप IES के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस नहीं करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है। आज के कंपटीशन में आपको ये फेस करने पड़ेंगे। आप, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप IES के सारे क्वेश्चन करो, IES के वन लाइनर क्वेश्चन आपके फिंगर टिप्स पे रटे होने चाहिए। अगर आप टर्बुलेंट की बात कर रहे हैं, टर्बुलेंट फ्लो के केस में वेलोसिटी का रिलेशन क्या है, ठीक है, और लैमिनार के केस में क्या है, ठीक है, हर एक रिलेशन आपको पता होने चाहिए। कोई ऐसा नहीं है कि IES में कोई डिफरेंट क्वेश्चन आ रहे हैं, बेसिक क्वेश्चन वन लाइनर आपके कहीं भी पूछे जा रहे हैं, बार बार पूछे जा रहे हैं। तो हम सीक्वेंस की जो बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंस रखता है सब्जेक्ट्स वो है आपका फ्लूइड मैकेनिक्स। फ्लूइड मैकेनिक्स को आप तीन सब्जेक्ट्स हैं बेसिकली, फ्लूइड मैकेनिक्स और फ्लूइड मशीनरी और प्रोडक्शन, जो आपको RS Khurmi से करनी ही है। सबसे प्रायोरिटी पे आपके RS Khurmi होनी चाहिए। ये जो मैंने 1 2 3 लिखा है इसका मतलब ये है कि आपको जब फर्स्ट टाइम फर्स्ट गो में प्रिपरेशन करेंगे तो ये जितने 11 सब्जेक्ट्स हैं वो वन जिसमें मैंने 1 मेंशन किया हुआ है, सबसे पहले आपको इनके क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि मैंने खुद पर्सनली इन बुक्स को पढ़ा हुआ है, तो किस से किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं मैं थोड़ा बेटर अंडरस्टैंडिंग रख पाता हूँ, ऐसा मुझे लगता है। हो सकता है आपके डिफरेंट अप्रोच हो, आप उससे फॉलो कर सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ मेरा एक ओपिनियन है। और मैं टाइम पहले आपको ये बता दूं कि लास्ट ईयर जो क्वेश्चंस आए थे JEE पे, ये NHPC ने जब कंडक्ट कराया था चेनाब वैली पावर प्रोजेक्ट के लिए, वो कम्प्लीटली RS Khurmi के क्वेश्चन से 100 क्वेश्चन आए थे टेक्निकल के, 100 के 100 क्वेश्चन RS Khurmi से आए थे। और जो आंसर RS Khurmi में गलत थे वही उन्होंने सही कंसिडर भी करे थे। तो पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आज की डेट में भी वैसे आएंगे, कंडक्टिंग बॉडी चेंज हो गई है, सब कुछ चेंज हो गया, कुछ भी हो सकता है। पर आपको अपनी अप्रोच जो रखनी चाहिए, मुझे जो लगता है RS Khurmi में जो सबसे अच्छे सब्जेक्ट दिए गए हैं फ्लूइड मैकेनिक्स, फ्लूइड मशीनरी और प्रोडक्शन है। फ्लूइड मशीनरी आप बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हैं RS Khurmi से, और ये आप RK Jain से बहुत क्वेश्चंस बनते हैं खुर्मी फ्लूइड मशीनरी से। और स्पेशली जब आप हाइड्रो सेक्टर की बात करते हैं, आपको फ्लूइड मशीनरी छोड़ने का कोई मतलब नहीं बनता। फ्लूइड मैकेनिक्स और ये दोनों सब्जेक्ट बहुत मैटर कर जाते हैं। उसके बाद आप प्रोडक्शन भी RS Khurmi से कर सकते हैं, और थर्मोडायनेमिक्स से लेके मटेरियल साइंस तक सबसे पहली प्रायोरिटी आपको यूथ कॉम्पिटिशन की देनी होगी। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अवेलेबल होते हैं, उसमें आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। और आपको जब बात मैं HMT की करूँगा, HMT में मैं सीक्वेंस थर्ड और सेकंड का चेंज कर रहा हूँ। लास्ट अप्रोच आपकी RS Khurmi रहनी चाहिए। एक्चुअली इन्हें ये जो मैंने RS Khurmi लिखा है, यूथ कॉम्पिटिशन लिखा है, IES लिखा है, इन्हें कैसे पढ़ना है ये सबकी अपनी अपनी टेक्निक्स होती हैं। मेरी टेक्निक्स कुछ डिफरेंट थी। मैं हर क्वेश्चन को वन लाइनर बना के अपने अलग नोट्स बनाता था, जिससे कि मुझे 5 से 10 मिनट लगे एक सब्जेक्ट को रिकॉल करने में। मेरे नोट्स अभी भी अवेलेबल हैं, कभी आपको अगर ज़रूरत होगी तो डेफिनेटली मैं शेयर करने की कोशिश करूँगा अगर आप लोगों की रिक्वायरमेंट होगी। इसी के साथ मैं इस वीडियो का एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लगा हो और आपको यूज़फुल लगा हो तो डेफिनेटली रिक्वेस्ट है आपसे, आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर आपको अच्छा नहीं लगा हो आप मुझे फीडबैक में बताइए, डेफिनेटली मैं उस पर काम करूँगा। Thank you.